कंसोलिडेट कंस्ट्रक्शन CCCL limited, क्या फ्यूचर होने वाला है इस स्टॉक का, क्या हमें इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या प्राइस फोरकास्टिंग होने वाली है, क्या टारगेट होने वाले हैं, डिटेल में फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस मैं आपके साथ करने वाला हूं। My name is Utkarsh Sharma, this is Market Prime और आप सभी का स्वागत है आप ही के इस यूट्यूब चैनल पे। आपने अभी तक हमारी फैमिली ज्वाइन नहीं करी ना, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके Market Prime फैमिली मेंबर बन जाइए। All right, current market price आप देख पा रहे होंगे 0.35 का। अगर मैं आपसे वन मंथ रिटर्न की बात करूं ना, 20% के इसने पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं, लेकिन वन ईयर के अंदर इसने 70% के नेगेटिव रिटर्न दिए और फाइव ईयर के अंदर इसने 93.48% के नेगेटिव रिटर्न दिए। तो मैं आपको बताने वाला हूं आपको इस स्टॉक में शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगर मैं आपसे मार्केट कैप की बात करूं ना, 11.96 का इनका मार्केट कैप है, 52 वीक का हाई था 1.26 का और 52 वीक का लो था 0.15 का। बुक वैल्यू की बात करूं 4.64 की है नेगेटिव के अंदर, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 3.26% का। अगर मैं आपसे पी रेशियो की बात करूं ना, 0.08 का नेगेटिव में पी रेशियो है, प्राइस टू बुक वैल्यू 0.09 का है, सेक्टर पी ए 26.23 का और सेक्टर पीबी ए 2.63 का। तो आप देख पा रहे होंगे, अगर मैं आपसे इनकी सेल्स की बात करूं ना, मार्च 18 में थी 471 करोड़ की, जो मार्च 19 में कम होके होगी थी 456 करोड़ की और प्रेजेंट ईयर में 340 करोड़ की। अगर मैं आपसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूं ना, मार्च 18 में था नेगेटिव में 21 का, वो मार्च 19 में हो गया था नेगेटिव में 4 करोड़ का और अभी प्रेजेंट ईयर में नेगेटिव में 67 का। वहीं मैं आपसे नेट प्रॉफिट की बात करूं तो वो नेगेटिव में था 2018 के अंदर 87 का, मार्च 19 में था 72 का नेगेटिव में और प्रेजेंट ईयर में 157 का नेगेटिव के अंदर। तो आप देख पा रहे होंगे सेल्स, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट तीनों में कितनी ज्यादा इनकी गिरावट है। वहीं मैं आपसे अगर इनके शेयर कैपिटल की बात करूं ना, 79.70 का रिजर्व्स है इनके पास 348 के नेगेटिव के अंदर और डेट, डेट इनके ऊपर आप देख पा रहे होंगे इंक्रीज हुआ है 1274 करोड़ का डेट है इस कंपनी के ऊपर अभी। वहीं मैं आपसे अगर कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी की बात करूं ना, मार्च 17 में 57 करोड़ की थी, मार्च 18 में 49 करोड़ की थी और मार्च 19 में 18 करोड़ की थी। नेट कैश फ्लो भी आप देख पा रहे होंगे। अगर मैं आपसे इसके फंडामेंटल की बात करूं ना, बहुत ज्यादा वीक है इसके फंडामेंटल और बहुत ज्यादा खराब फंडामेंटल है इस स्टॉक के। लेकिन मैं आपको बताने वाला हूं आपको किस प्राइस पे इन्वेस्ट करना चाहिए और क्या ये एक मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है। वहीं मैं आपसे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न पे बात करूं ना, प्रमोटर्स की होल्डिंग है 15.51% की, प्लेज है 76.2% का, एफआईआई की इन्वेस्टमेंट है 2.2% की, डीआईआई है 65.78%, बैंक है 57.99% के। आप बैंक्स का देख पा रहे हैं एसबीआई, बीओबी, आईसीआई, आईडीबीआई बैंक, उनकी कितनी होल्डिंग है। अगर मैं इंश्योरेंस की बात करूं, जीरो म्यूचुअल फंड है 0.59 का।
अदर डीआईआई से 7.2 परसेंट के और अदर से 16.51 परसेंट के। अगर मैं आपसे इसकी बात करूं ना 16 जनवरी 2008 की, तो उस टाइम पे ये स्टॉक हाई बना रहा था 240 का, लेकिन उसके बाद स्टॉक में बहुत ज्यादा गिरावट आई, बहुत ज्यादा, और उस गिरावट ने रुकने का नाम नहीं लिया। 27 जून 2016 को इसने लो बना दिया था 2.35 का, लेकिन स्टॉक के अंदर उसके बाद थोड़ी रिकवरी देखने को मिली और स्टॉक ने हाई बना दिया 10.35 का। लेकिन उसके बाद जो गिरावट आई ना, उसने रुकने का नाम नहीं लिया और उसने लो बना दिया 0.15 का। सर अगर आपने इस स्टॉक को इस प्राइस पे इन्वेस्टमेंट कर रखा है ना, तो आपको इसके अंदर प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए अभी आने वाले थोड़े समय में, और ये शायद 6.0.60, 0.65 तक के टारगेट ये अचीव कर सकता है। वहीं अगर आप लॉन्ग टर्म में देखें ना, तो लॉन्ग टर्म में ये आपको दो रुपए तक के भी टारगेट अचीव करके दिखा सकता है। यहाँ पे मार्च में लो बनाने के बाद ना स्टॉक में कंटिन्यू अपर सर्किट लगे थे और इसने हाई बना दिया था 0.55 का, लेकिन उसके बाद लोअर सर्किट और स्टॉक में गिरावट और उसके बाद ये लो बना चुका था 0.15 का। तो अगर आपने 5 अगस्त को भी इसमें इन्वेस्टमेंट कराया ना, तो आप इसमें थोड़ा सा अभी वेट कर सकते हैं, क्योंकि ये 0.60 तक के टारगेट आपको अचीव करके दे सकता है। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके Market Prime फैमिली मेंबर बन जाइएगा।